नमस्कार दोस्तों, इजराइल और फिलिस्तीन में एक तरफ जहाँ गोली बारूद और विस्फोटक से युद्ध चल रहा है, वहीं अब इस युद्ध के साथ एक और जंग तुल पकड़ते दिख रहा है। बता दें कि ये तुल पकड़ता जंग बयानों का है। दरअसल इजराइल और फिलिस्तीन के बीच जारी खूनी संघर्ष में एक तरफ जहाँ अमेरिका समेत कई बड़े देश इजराइल का समर्थन करते दिख रहे हैं, वहीं ईरान इस युद्ध में इजराइल के विरुद्ध खड़ा दिख रहा है। बता दें कि ईरान ने इस पूरे मामले को लेकर इजराइल पर निशाना साधा है। ईरान ने इजराइल को धमकी देते हुए कहा कि इजराइल hamas पर अपने इस हमले को फौरन रोके, वरना इजराइल को इसके अंजाम भुगतने पड़ सकते हैं और इसका अंजाम बेहद विनाशकारी होगा। बता दें कि फिलिस्तीन के Gaza में ये धमाके इस बात की ओर साफ इशारा कर रहे हैं कि यह युद्ध अंतिम फैसले तक जाएगा, जिसका साफ मतलब है कि इस जंग के धमाके की आवाज लंबे समय तक सुनाई देगी। दरअसल इस युद्ध में hamas की तरफ से किए गए इस हमले में इजराइल ने ईरान को इस हमले का जिम्मेदार ठहराया है, जबकि दूसरी तरफ hamas के समर्थन करते ईरान ने इजराइल को धमकी देना शुरू कर दिया है। ईरान ने इजराइल को धमकी देते हुए कहा है कि इजराइल hamas पर अपने हमले को तुरंत बंद करे, वरना इसके अंजाम काफी हद तक विनाशकारी साबित होंगे। बता दें कि इजराइल और hamas के बीच चल रहा ये युद्ध अब वैश्विक स्तर पर पहुँच चुका है। दरअसल इस युद्ध में अमेरिका समेत कई देश इजराइल के समर्थन में खड़े दिख रहे हैं, जबकि फिलिस्तीन के समर्थन में कई इस्लामिक देश सामने आ रहे हैं। और बता दें कि इन सब के बीच ईरान hamas का खुलकर समर्थन कर रहा है। ऐसे में काफी हद तक इस बात का संभावना जताया जा रहा है कि इजराइल और hamas के बीच का ये युद्ध एक नया मोड़ लेते दिख सकता है, जिसके बाद जंग के इस नए मोड़ पर ईरान और इजराइल आमने सामने हो सकते हैं। बता दें कि ईरान और इजराइल के बीच अब तक किसी युद्ध का उल्लेख नहीं है, मगर इस बात को इजराइल मान चुका है कि hamas के तरफ से उस पर इस हमले के पीछे ईरान का हाथ है। मगर गौरतलब है कि ईरान इजराइल के वजूद को नहीं मानता है, जिसके बाद ईरान इजराइल से जंग लड़ने वाले देशों को खुला समर्थन देते रहा है और ऐसे में इजराइल और ईरान में तनाव का यह एक बड़ा कारण बनते दिख रहा है। बता दें कि इस युद्ध को लेकर यूएन के महासचिव एंटोनियो गुटेरेस का भी बयान सामने आया है। एंटोनियो गुटेरेस ने इजराइल के प्रति hamas के इस हमले पर चिंता जताया है और इसके साथ ही उन्होंने hamas के इस हमले की निंदा भी की है। जानकारी के लिए बता दें कि इजराइल और hamas के इस युद्ध में मरने वालों की संख्या एक हजार को पार कर गई है। इस जंग के बीच तबाही के दृश्य ने देश भर के लोगों को झकझोर कर रख दिया है। बता दें कि भले ही hamas ने इस जंग की शुरुआत की है, मगर इजराइल ने जवाबी कार्रवाई में Gaza पट्टी को तबाह कर दिया है। खबरों के मुताबिक इजराइल ने Gaza पट्टी को चारों तरफ से घेर लिया है और इस बात पर यूएन महासचिव एंटोनियो गुटेरेस ने खास तौर पर चिंता जताया है। जानकारी के लिए बता दें कि hamas की तरफ से इजराइल पर किए गए इस हमले के बाद इजराइल को दुनिया भर से समर्थन मिल रहा है। एक तरफ जहाँ इजराइल के समर्थन में अमेरिका ने इजराइल की मदद के लिए जंगी जहाज भेजा है, वहीं फ्रांस और जर्मनी भी इजराइल का समर्थन करते दिख रहे हैं। दरअसल hamas की तरफ से इजराइल पर इस हमले में अमेरिका के भी कई नागरिकों की मौत हुई है, जिसके बाद इजराइल में hamas आतंकियों के नरसंहार के बाद दुनिया भर में गुस्से का माहौल बन गया है। ऐसे में इस आतंक के खिलाफ कई देश इजराइल के समर्थन में आ गए हैं और इन सब के बीच अमेरिका ने खूंखार आतंकियों के खिलाफ अपने युद्धपोत से जंगी जहाज बी फिफ्टी टू इजराइल के लिए रवाना कर दिया है।